नमस्कार, नेपाल के लिए बहुत बड़ी खबर है कि नेपाल ने UAE को हरा के वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी 2024 में प्रवेश कर लिया है। यानी 10 साल बाद नेपाल ने फिर इतिहास रचा है और आज नेपाल की UAE के ऊपर ज़बरदस्त जीत हुई है और नेपाल ने आठ विकेट से यह मैच जीत लिया। दोस्तों 2014 में नेपाल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में नेपाल का सिलेक्शन हुआ था और तब से लेके आज तक Nepal T twenty world cup में क्वालिफाई नहीं कर पाया। इस बार Nepal T twenty world cup में क्वालिफायर कर गया लगभग। और आज नेपाल ने ज़बरदस्त तरीके से बॉलिंग भी की और बैटिंग भी की। आसिफ शेख ने 50 बॉल पर तिरसठ रन बनाए। 126 की स्ट्राइक रेट से कुशल भुर्तेल 11 रन पे आउट हो गए थे। रोहित पौडेल 21 बॉल पे 35 रन बनाए और नॉट आउट रहे। गुलशन झा ने 22 रन बनाए और इस प्रकार नेपाल ने 17.1 ओवर में 135 रन बना के ये मैच जीत लिया। यानी कह सकते हैं कि आरिफ शेख की आज एक ज़बरदस्त पारी मिली देखने को। नेपाल की तरफ़ से बॉलिंग भी बड़ी ज़बरदस्त रही और टाइट रही। कौशल मल्ल ने आज ज़बरदस्त बॉलिंग की है, तीन विकेट लिए हैं। तीन ओवर बॉलिंग की कौशल मल्ल ने और मात्र 11 रन दिए, तीन विकेट लिए। संदीप लामिछाने ने भी चार ओवर बॉलिंग की, चौदह रन दिए और दो विकेट लिए। आज का मैच देखेंगे तो बॉलिंग भी नेपाल की बहुत ज़्यादा बेहतरीन रही है और बैटिंग भी नेपाल की बहुत ज़्यादा बेहतरीन रही है। हर मैच में ऐसे ही खेलना चाहिए। UAE की टीम कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। जो कैप्टन है वसीम, ये 26 रन बना के आउट हो गए और जो अरविंद है, इन्होंने थोड़ा सा अच्छे रन बनाए, चौसठ रन की पारी खेली। बाकी UAE की जो टीम है, कोई ज़ीरो रन पे आउट हुआ, कोई एक पे, कोई एक पे, कोई ज़ीरो पे, कोई तीन पे, कोई चार पे, ऐसे सारे के सारे आउट हो गए। तो दोस्तों 10 साल बाद नेपाल का प्रवेश टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हुआ है, जो कि बहुत ही खुशी की खबर है नेपाल के लिए। और दोस्तों, हमारे लिए भी, क्योंकि नेपाल की जो क्रिकेट टीम है, इस समय हमारी फेवरेट टीम है। कल दोस्तों, नेपाल जो है वो ओमान से हार गया था तो उसमें बहुत सारे लोगों को लगा कि शायद नेपाल को दिक्कत होगी UAE से खेलने के लिए। देखिए दोस्तों, ओमान, UAE ये नेपाल को नहीं हरा सकते हैं। हाँ, अचानक कभी नेपाल गलती कर दे तो नेपाल हार जाएगा।
अगर नेपाल सही से खेले तो जो टीमें अब नेपाल के साथ में खेल रही हैं, वो टीमें नेपाल को नहीं हरा सकती, चाहे वो सऊदी हो, ईरान हो, बहरीन हो, हांगकांग हो, UAE हो, ओमान हो, मलेशिया हो, क्योंकि अब नेपाल इनके लेवल की टीम नहीं रहा। अब नेपाल बड़े लेवल की टीम बनी हुई है। हाँ, जैसे कल मैच हार गया तो कल साफ लापरवाही देखी गई नेपाली क्रिकेट टीम की, इसलिए नेपाल उस मैच को हार गया। और हमने बता दिया कि कभी-कभी मैच हारना भी आगे के मैच को जीतने के लिए जरूरी होता है। जैसे कि कल नेपाल की टीम हार गई तो उनके ऊपर इस मैच का प्रेशर बन गया कि इसे जीतना ही जीतना है, तो कल का हारना नेपाल के लिए नुकसानदायक नहीं रहा। चलिए जो भी है, आप ये सोच लीजिए कि वर्ल्ड कप में प्रवेश हो गया 10 साल बाद, यानी बहुत बड़ी बात हो गई। यानी ऐसे लग रहा है कि नेपाली टीम 2020 की अपेक्षा ज्यादा ताकतवर हो गई है। और दोस्तों मैं तो कई बार कह चुका हूं कि भाई पहले की अपेक्षा अब नेपाली टीम ज्यादा मजबूत हो गई है। अब नेपाली टीम वैसी नहीं है जैसे पहले थी। हाँ, 2014 में एक बार नेपाली टीम मजबूत हुई थी, जब पारस खड़का, कौशल मल्ल आदि थे, ये भी बड़े खतरनाक खिलाड़ी होते थे अपने समय के। और 2014 में तीन मैच खेले थे नेपाल ने वर्ल्ड कप में टी ट्वेंटी में, जिसमें से दो जीते थे, एक में हार गया था नेपाल। अफगानिस्तान को भी नेपाल ने हराया है। आपको पता है अफगानिस्तान बहुत मजबूत टीम हो गई आजकल, पाकिस्तान, इंग्लैंड ऐसे जैसे देशों को हरा देती है, तो उसको भी नेपाल ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हराया था 2014 में। लेकिन दोस्तों कुछ भी हो, आरिफ शेख की आसिफ शेख, मुझे थोड़ा बोलने में दिक्कत हो जाती है क्योंकि आपके पास दो शेख हैं, ठीक है। ये खेलते बहुत अच्छा है, जिम्मेदारी से खेलते हैं। आज कुशल मल्ल का नंबर ही नहीं आया, लेकिन कुशल मल्ल ने बॉलिंग में कमाल करके दिखा दिया, मतलब अपना काम करके वो चले गए। चलिए जो भी है, आपको वर्ल्ड कप में प्रवेश के लिए हमारी तरफ से एडवांस में बधाई। पूरे नेपाल वासियों को धन्यवाद।